हाई एवरीवन वेलकम अगेन इन केवीची आपका केवीची में स्वागत है आपकी केसे चल रही है तेया है आप तो 3-4 दिन और बचे हैं परलब 4-5 दिन और रहें उसके बाद तो आपको एक्जाम देना ही है जिनका 8 को है और जिनका 15 को है उनको कुछ टाइम गोद मिल जा अब उसका solution देखते हैं ठीक है तो आप स्कीन पर देखी मैं यहां solution देता हूं तो पजल में देखुए ही क्या है sitting arrangement basically क्या कहा गया है A, B, C, D, F, G मैं जो साजने होगे G साथ से होता है और sitting in a state line facing north but not necessarily in same order ठीक है इस तरी के छोटी बोटी पजल तो आती ही रहती है एक दो यह को देंगी कल प्रीम है ताकि आपको न यह पजल तो एक देट मिन्ट में होनी ही होनी चाहिए नहीं हो रही तो फिर मामला serious है देखुए क्या कह रहा है there is only one person between F and C चलो यह तो तरीका इन पजल को यह है कि आप पूरी पढ़ लो आपको एदम चीज समझ में आ जाएंग नहीं तो problems आ सकती है या फिर starting से करो condition लिखते जाओ जहां से fix आ है वहां से start कर दो ठीक है मैं यह पहला वाला दूसरा वाला method कर रहा हूं condition लिख रहा हूं साथ साथ में और जहां से fix होगा वहां से start कर दो क्या कर रहा है there is only one person between F and C ठीक है F और C के बीच में एक person है इसको म तो A, E है वो किसके बीच में A और D यानि E A और D के बीच में है इसमें हमां box नहीं बना रहा है क्यों नहीं बना रहा है इसके बीच में 2% 3% आ सकते हैं फिर क्या है there is only two person between E and G यानि E और D की बीच में दो person है देखो मुझे कोई अच्छी पर नहीं मिलती है आगी condition तो मैं इससे start करूँगा नहीं तो फिर जो condition है उससे देखूँगा F sits on the immediate left of A who sits in the middle of the row who sits कौन A who किसको बाद है पास वाले पडोशी वाले object को बताता है सुरी subject को बताता है तो मतलब A है ना जो middle of the row है बस यह तो information चाहिए थी और उसके just left में F sits immediate left of A तो A इदम बीच में चलो फिर एक, दो, तीन इदर होंगे A के left में कौन है एक left में F है चलो एक left में F है फिर क्या F से related क्या है F और C के बीच में क्या है एक person है तो C यहां आ सकता है या फिर C यहां आ सकता है अब देखो लिखना में इस चीज़ को च्छोटी सी दो condition को माइड में बनाना सी दो C इदर आ गया, C इदर आ गया तो E और G के बीच में दो बंदे आने चीज़, E यहां आ सकता है दो बंदे नहीं आ पाएंगे नहीं हो सकते था ही इससे अलावा तो कोई नहीं आ सकते है ही यहां नहीं थो नहीं हो सकता परoc you aor d के बीच योदि को उड़्यां आपड़न है किh A और D के बीच में है तो E यहां नहीं आ सकता है कょकि यहां को जगी नहीं E को वहाँ बैठाओ यहां बैठे गैंHello आएगा या फिर डी आएगा तो भी आएगा यह इसका अंसर हो गया आई ओप समझ में आ रहा होगा इजी सी पजल थी अगले पजल देखो आप इसकीन पर मैं यहां बताता हूं इसमें कोई और अच्छा मेथड हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और इसी की तरह की और भैतरी पजलों के लिए हमारे फेस्बूक पेज़ पर टुड़े फेस्बूक पेज़ की लिंक डिस्क्रेप्शन में दीविए 12 फ्रेंड से ठीक है साब 12 फ्रेंड से उनमें एं और शिटिंग इन रोप फेसिंग इस्ट मतलब इस्ट की तरफ देख रहे हैं देखो एक दो पांच चार ऐसे हो तो गोटेंशन है अब बाराग पीपल है तो आपको वापिस वही बत कहता हूं मैं हमेशा जो कहता हूं आपको इस तरह बना लिया करो देखो इस तरह की इस बना लिया करो कि इसका फाइदा क्या है इससे फाइदा यह होता है यह पेपर से पहले बना लिया करो आप इससे फ्लोर वाली बजल बनती है बोक्स वाली इससी बनाते हैं हम एज वाली इससे बनाते हैं ओर्डर वाली इससे बनाते हैं तो बना लिया करो क्या प्रूब से पहले स्टार्ट कर सकते हैं, अब क्या कह रहा है, कह रहा है 12 फ्रेंट से, चलो ठीक है 12 फ्रेंट से मैं थोड़ा ना, यहां से मिटो भी देता हूं, ताकि कुछ जगे मिल जाए हमें, ताकि मैं कंडिशन भी तो लिखूँ आपी, अब देखो, सम्झो इस चीज़ को, 12 फ् 6 to right of a, मतलब j है, पहले पहलिवा लेंग के लिए गरो, j sits 3rd to left of e, left of e है नि, u left, ऐसे बैठाउंगा, तो left में रही होगा, तो left of e है नि, मालो e यहां कहीं है, तो उसके first कितने है, 3rd है यहां नि, दो दने बीच मैं यहां j आ गया, चलो साब j आ गया, फिर क्या कह रहा है, who, who मतलब e, क्योंकि who से पहले क्या था, e था, sit 6 through, right of a, right of a, 6th, यानि 6th है, यानि 5 परसन बीच माएंगे, 1, 2, 3, 4, और 5, और यहां क्या है, a है, चलो ठीक है, काफी अच्छी information है, हम इसको सीधा तो नहीं उतार रहे, क्योंकि कोई फिक्स मिल जाए आगे तो, हम use कर सकते हैं, तो, 1, 2, 3, 4, और, 9, 10, 11, 12, यह लिख लिए मैंने, इसमें, यहां मैं right वाल information लिखूँगा, यहां मैंने wrong वाल information लिखूँगा, ठीक है, आगे चलते हैं, आगे क्या कह रहा है, आगे मुझे यह कह रहा है, कि g sits 4th to right of a, g sits 4th to right of a, right है न सरी, right of a, तो देखो, l यहां यहां कही हुआ होगा, इसके right मैं, यहां, 4th and, 1, 2, 3, g, एक information यह भी मिले भी है मुझे, ठीक है साब, यहोगा, g sits 4th to right of, who is not an immediate neighbor of c, l का स्पास, यहां c नहीं आ सकता, यहां c नहीं आ सकता, चलो ठीक है, b sits 5th to from, right and, बस, यही तो चीए था हमें, fix information, b sits 5th to right of, right and, यहां से 5th में, चलो ठीक है, यह 5th में यहां पर सोरी, क्या है, b है, यह बन की मेरी 5th, और कुछ का है, and h sits 2nd to left of d, 2nd to left of d, तो d के left में है, 2nd यहां है, यहां है, यह एक और information है, चलो ठीक है, is not immediate neighbor of i or f, e के आसपास i और f नहीं आ सकते, तो यहां मैं लिख लेता हूं, e के आसपास चलो, e का जो neighbor है, i और f यहां भी नहीं आ सकते, i और f यहां भी नहीं आ सकते, यह नहीं हो सकता, ठीक है साब, ओके, चलो आज चलते हैं, अच्छा, is not, but sits 2nd to right of b, 2nd to right of b, e की बात हूरी है, but है न, but और हैं कौन से, first object को, first object को बताते हैं, तो but, e, क्या है, e है, sit 2nd to right of b, second to right of b, first or second, यानि e यहां बैठ रहा है, e से यह information हमने use कर ली, कि i और f यहां नहीं आ सकता, i और f यहां नहीं आ सकता, चलो, ठीक है साब, there is 2% between c and k, c और k के बीच में 2% हैं, और यह interchange हो सकते हैं, चलो सही है, k is not immediate neighbor of j, k is not immediate neighbor of j, j के असपास k नहीं है, चलो, j, k, k नहीं ह अब देखो, e है, e से information यह में लिए, एक दो छोड़के j बना लो, एक दो छोड़के j बना लो, j से दो छोड़के, अपने a बना लो, पर j के असपास को नहीं है, यहां तो b already आ चुका है, तो कोई problem नहीं है, k यह यहां पर नहीं आएगा, चलो, ठीक है, यह information मैंने use ले यह information यह ले लिए, अब देखो, अच्छी जो जिसमें सबसे ज़्यादा जगे आ रही है, जो fix है, उसको use करना ही, यह वाली है, क्योंगे उनको total कितनी 5 जगे चाहिए, अब देखो, मैं बनाता हूँ, अब और कुछ तो इंसे related है नहीं, मुझे मिलनी रहा, तो मैं cases ही ले चलो यह case यह बन गया, ठीक है, दूसरा, यह तो एक पूरे case बना लो इसको, दूसरा क्या सकता है, अल यहाँ सकता है, तो एक, दो, तीन, जी यहाँ आजाए, इससे नहीं चाह नहीं सकता है, अल यहाँ आता है, तो एक, दो, तीन, जी यहाँ आता है, तो एक, दो, तीन, यहाँ है तो फोड़ा देख लो बड़ा देख लो आपको सकते हैं कि यह नहीं होगा इसी बात प्रड़ा होगा है यह होगा अब जोग प्रदेख सकते होगा तो पने पास पेंसिल रख सकते हो तो यह तो अप एसे लाएने और बना सकते हो, आपकी वित्स है, L यहाँ है तो G यहाँ है आप देखो, H और D के बीच में के एक बंदा है, H यहाँ है, एक बंदा छोड़ के D नहीं, H यहाँ है तो भी नहीं हो सकता, H को यहीं आना पड़े है, हूँ एक यहां आएगा और डी यहां आएगा चलो ठीके अब C और के लिए देख लो एका information c और के के लिए information यह है कि c और के के बीच में 2 person है c यहां नहीं आ सकता है तो और यहां अब के तो है सकता है तो obviously के नहीं आ सकता तो सी यहां यहां होगा और के यहां यहां आएगा क्योंकि इंटर्चेंज हो सकते ही तो यह सारे भर गए बच्छा आई और एफ तो यह information यहां गलत लिखी विए यह ए के नेबर नहीं थी ना आई और एफ यहां आएगा ठीक है अब देखो आई और आएफ नहीं आएगा यहां रहा है एक पूरा बन गया और वहां हमारे पहले केस में यहां तो अच्छी बात है प्री लेवल पे दो हो केसे नहीं बनते हुतते हैं पर तूसरे केसे गलत हुए मैं आपको बता देता हूं देगा yourja एक बार मैं इसको यां बनादेता ह। अठीक है एक केस और ले लेता हूं या फिर यहां बनाता हूं चलो आप लिए थोड़ा बड़ा बन जाया है ना कि आपकी किसमत होती है कभी-कभी जल्दी बनी जाती है ना कि पहले केस लिए वहीं सही नहीं चल गया तीर अब देखो क्या है जो जो फिक्स था मैं लिक रहा हूं ए फिक्स था मेरे साथ इसके बार सोड़के सी फिक्स नहीं था जे फिक्स था वी फिक्स था ठीक है एल मालो यहां आया तो एक दो छोड़के 3 छोड़ के G यहां ना पड़ा है G यहां आता है तो HOD यहां भी आ सकते है ठीक है और यहां भी आ सकते है चलो होल्ड पे रखो C और K के बीच में देखो C यहां आता तो 1-2 छोड़ के K यहां नहीं आ सकता C यहां आता तो 1-2 छोड़ के K यहां आ सकता अब देखो C और K और नएके बाद F और D बचा के है H और D, H और D यहीं कहीं आते है, H यहाँ आता, D यहाँ आता, या फिर H यहाँ आता, D यहाँ आता, पर अथा इतना पकाया कि जो बच्छे 2 I और F है, I और F उसमें से किसी A को तो यहाँ आणा पड़ता न, यहाँ पर यह यहाँ आ नहीं सकते हैं, मालो कि H और D यहाँ हो, या फिर H और D यहाँ हो, पर तो आई और एक जगे, यहाँ पर तो कोई H आ सकता, न, D आ सकता, बचा को न, एक I और F, यहाँ पर उनमें से कोई एक आता, जो कि यहाँ पर नहीं आ सकते, तो यह केस गलत हो गया, ठीक है, अगला केस समझ लो, अगला केस क्या कह रहा था, अगला केस कह रहा है कि, again मैं बना देता हूं, A fiks था, J fiks था, B fiks था, E fiks था, अगले केस में, L यहाँ ले रहे थे हम साहि कि, L यहाँ है, तो 1, 2, 3, छोड़ के, J नहीं, L यहाँ था, L यहाँ होती, C और K वाला पंगा पचलता कि C और K थाहा थे, C यहां था, 1-2, K थोड़ दे, यहां था, C यहां था, 1-2, 1-2 थोड़ कि K यहां था, तो C और K नहीं बन बारा था, इसलिए वो ओटोमेटिक गलत होई दे, जब आपका फरस्ट ही अच्छे से बन गया तो आप इतनी टेंसन आगी कि ना ले, आपको देख पजल बनानी थी, आपने बना ली, और जो अगली पजल है, पजल नंबर थर्ट, वो सुलेशन, उसका आप यहीं देखना चाहिए, तो पजल नंबर 10, पजल नामक प्लेइलिस्ट पे जाना, और पजल नंबर 10 पे उसका सुलिशन मिल जाएंगा, तो आई हो की तो समझ में आया होगा, और इस तरही की पजल के लिए, आप हमारे फेस्बूक पेज़ पर आई हैं, और हमारे चै वो बोर्ट 2.0 की पजल नहीं की है, तो जरूर सॉल करें, आपने फेस्बूक पेज़ पे डाल दी, उसका सुलिशन भी इसके अधियर वीडियो में दे दिया जाएंगा, थेंक्यू सुमझे रहे हैं, तो जरूर सुल करें, आपने फेस्बूक पेज़ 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 पे झाल झाल जाएंगा हैं, तो जरूर भी झाल जो जम जै तो जम दे बाखनाएंगा हैं, तो जरूर हैं, चैं। झाल